नमस्कार दोस्तों, Emitra Gyan यूट्यूब चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक नया एटीएम कार्ड अप्लाई करने के बाद आखिर कितने दिनों के बाद एटीएम कार्ड आपके घर पर पहुंच जाता है। जब मैंने दो से तीन महीने पहले भारतीय स्टेट बैंक का एटीएम कार्ड का फॉर्म और Bank Of Baroda का एटीएम कार्ड का फॉर्म कैसे भरे उसके बारे में वीडियो बनाया, तो उसके ऊपर सबसे ज़्यादा कमेंट यही आया कि सर मैंने एटीएम कार्ड का फॉर्म भरकर बैंक में दे दिया है, अब कितने दिनों के बाद मेरा एटीएम कार्ड घर पर आ जाएगा। तो इसका जवाब देने के लिए मैंने आज एक आपको एक वीडियो बनाकर बताया है ताकि आप आसानी से समझ सके कि एक नया एटीएम कार्ड अप्लाई करने के बाद आखिर पाँच दिन, दस दिन, पंद्रह दिन या फिर बीस दिन कितने दिनों के बाद आपके घर पर एटीएम कार्ड आ जाता है। तो वीडियो के अंत तक हमारे साथ जुड़े रहेगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करके आपके और हमारे यूट्यूब चैनल Emitra Gyan को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि ऐसी ही महत्वपूर्ण वीडियो आपको समय-समय पर मिलती रहे। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों, जब भी आप एटीएम कार्ड के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको अपने बैंक से एक फॉर्म लेकर उसे भरना होता है। आपको कुछ सावधानियां रखनी चाहिए ताकि आपका एटीएम कार्ड समय पर आपके हाथ तक पहुंच सके। तो दोस्तों, जब भी आप एटीएम कार्ड का फॉर्म भर रहे हैं तो आपको एटीएम कार्ड को फॉर्म को बहुत ही सावधानी से भरना होता है। अगर आपको फॉर्म भरना नहीं आता है तो आप किसी व्यक्ति की सहायता भी ले सकते हैं या फिर यूट्यूब पर बहुत से वीडियो बनाकर डाल रखे हैं तो आप उन वीडियो को देखकर भी एटीएम कार्ड का फॉर्म आसानी से भर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ सावधानी रखने की बात यह है ताकि आपका एटीएम कार्ड जल्द से जल्द आपके घर तक पहुँच सके। जब भी आप एटीएम कार्ड का फॉर्म भर रहे हैं तो उसको आपको बहुत ही सावधानी से भरना है। नाम भरने में या फिर पता एड्रेस भरने में आपको किसी भी तरह की गलती नहीं करनी है। एटीएम कार्ड के फॉर्म में आपको एक चालू मोबाइल नंबर लिखना है ताकि जब भी आपका एटीएम कार्ड संबंधित विभाग से वहाँ से रवाना हो तो आपके मोबाइल नंबर पर एक मैसेज आ सके और आप उन नंबर के द्वारा अपने एटीएम कार्ड को ट्रैक कर सके। और एटीएम कार्ड के फॉर्म के साथ आपको पैन कार्ड और आधार कार्ड की फोटोकॉपी ज़रूर लगानी चाहिए। अब बता देते हैं कि एटीएम कार्ड में देरी होने के क्या-क्या कारण है जिस कारण से आपके घर तक एटीएम कार्ड देरी से पहुंचता है। सबसे पहला कारण यह रहता है कि जब भी आप एटीएम कार्ड का फॉर्म भरते हैं तो उसमें आप एड्रेस सही नहीं लिखते हैं, इस कारण से पोस्टमैन को आपका सही घर नहीं मिल पाता है। इसी के साथ आपको फॉर्म को सही भरना होता है। उसके अंदर आपको एटीएम कार्ड में सही एड्रेस, पिन कोड और आपका नाम, पता, मोबाइल नंबर सही लिखना चाहिए, ताकि जब भी आपका एटीएम कार्ड आपके पोस्ट ऑफिस में आए तो आपका जो पोस्टमैन है वो जल्द से जल्द आपके घर तक अपने एटीएम कार्ड को दे सके। अब बात करें कि आखिर एटीएम कार्ड को बनकर घर में घर तक आने में कितना समय लगता है, तो मान के चलिएगा लगभग सात दिन से लेकर दस दिन या फिर पंद्रह दिन का समय लग जाता है। वैसे बहुत से मामलों के अंदर सात दिन से लेकर दस दिन तक एटीएम कार्ड बनकर पोस्ट में ऑफिस के द्वारा आपके घर तक पहुंच जाता है। लेकिन कुछ मामलों में जब आपका एड्रेस पोस्टमैन को नहीं मिल पाता है तो एटीएम कार्ड वापस चला जाता है और वापस आता है तब तक पंद्रह से बीस दिन का समय भी लग जाता है। तो मान के चलिएगा सात से दस दिन का।